और मैं वापस कहता हूं, यह फिर वो अब्राम है। लिखा है कि उत्पत्ति के बाईस के ग्यारह में कि तब यहोवा के दूत ने,
स्वर्ग से उसको पुकार के कहा, हे इब्राहिम, हे इब्राहिम।
ओके, ये जो चाल है ना, इसको याद रखो। लिखता है कि हे इब्राहिम, हे इब्राहिम, ये परमेश्वर यहोवा का पुकारने का तरीका है। तो कहता है कि हे अब्राम, हे अब्राम या हे इब्राहिम, इब्राहिम जी।
उसने कहा, देख मैं यहाँ हूँ।
वाह, अभी आया तुम। <laughs> मैं यहां हूं। ओके, वचन बारह,
उसने कहा, उस लड़के के पर हाथ मत बढ़ा
उस लड़के पर हाथ मत बढ़ा।
और न उससे कुछ कर, क्योंकि तूने जो मुझसे उत्पन्न क्योंकि तूने जो मुझसे अपने पुत्र वरन अपने इकलौते पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा, इससे मैं अब जान गया हूँ कि परमेश्वर का भय मानता है।
नहीं नहीं, तुमने तू खा लिया। लिखा है कि तू परमेश्वर का भय मानता है। तू, बात किसकी हो रही है? यहोवा के दूत की। किसको कहा उसने कि अब मुझे कंफर्म हो गया कि मैं अब जान गया हूं। आप देख सकते हैं यहां पे भी कि यह हो क्या रहा है ना। मैं चाहता हूं कि बाईस का सोलह पढ़िए। यहोवा की यह वाणी है। कौन कह रहा है? परमेश्वर का दूत कह रहा है, यहोवा की यह वाणी है कि मैं,
यहोवा की यह वाणी है कि मैं अपनी ही यह शपथ खाता हूँ कि तूने जो यह
एक सेकंड, आपको पढ़, ओ सॉरी, आपको पढ़ना है इब्रानियों का छह का तेरह। जब इसको पौलुस, इब्रानियों किताब का लेखक, जो कि मैं मानता हूं वो पौलुस है, कहता है पौलुस इब्रानियों छह का तेरह में इसी घटना को रिपीट कर रहा है। कैसे कर रहा है पढ़िए, छह का तेरह
और परमेश्वर ने इब्राहिम को प्रतिज्ञा देते समय जबकि शपथ खाने के लिए
जी। एक सेकंड, यहां पे शपथ है, माइक में बोलना आपको, या यहां पे शपथ है, लिखा है कि मैं अपनी ही ये शपथ खाता हूं।
यस।
ऐसा क्यों? अब पढ़ो वचन तेरह।
और परमेश्वर ने इब्राहिम को प्रतिज्ञा देते समय जबकि शपथ खाने के लिए किसी को अपने से बड़ा न पाया,
एक सेकंड, किसी को
अपने से बड़ा न पाया,
माइक हमेशा नजदीक रखा करो। लिखा है कि अपने से किसी को बड़ा ना पाया। तो मेरा क्वेश्चन यह है कि यहां पे बात कौन कर रहा है? यहोवा का दूत। लिखा है यहोवा का दूत, तो यहोवा के दूत से बड़ा कौन है? परमेश्वर। लेकिन यहां पे क्या कह रहा है? तेरह में फिर से पढ़ो, उसी पाठ को पढ़ो। अपने से,
किसी को अपने से बड़ा न पाया।
सी, जबकि यहोवा के दूत से बड़ा कौन है? यहोवा खुद। <laughs> अब आपको पता चला कि ट्रायून God में, बहुत ध्यान से सुनना दोस्तों, कि त्रिएक परमेश्वर में ना तो पिता बड़ा है, ना पुत्र बड़ा है, ना पवित्र आत्मा बड़ा। अब इसको सुनो, ना पिता छोटा है, ना पुत्र छोटा है, ना पवित्र आत्मा छोटा है। आपको ताज्जुब होगा, राजेश स्टीफन परेशान आत्मा ने उसकी Teaching में, जो कई बकवास की Teaching में, उसका एक बकवास का Teaching ये है कि पवित्र आत्मा परमेश्वर यीशु का बड़ा भाई है, या भाई है। इनफैक्ट पवित्र आत्मा यीशु का भाई है। बाप रे, ऐसे ऐसे लोग हैं सब मार्केट में आजकल। एनीवे प्रेज God कि मुझ जैसे दस टक्का मसीह की देह में अभी भी बचे हुए हैं। और मैं ये देखना चाहता हूं कि जिस तरीके से मैं आपकी BIBLE Study कराता हूं, ऐसे मुझे हजारों यूथ और हजारों जनरेशन्स के बच्चे जो हैं वो तैयार हो जाएं। वापस से पढ़ते हैं सोलह को, यहोवा की ये वाणी है।
यहोवा की यह वाणी है कि मैं अपनी ही यह शपथ खाता हूँ कि तूने जो यह काम किया है कि अपने पुत्र वरन अपने इकलौते पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा।
हाँ, इस कारण,
इस कारण मैं निश्चय तुझे आशीष दूंगा और निश्चय तेरे वंश को आकाश के तारागण और समुद्र के तीर की बालू के किनकों के समान अनगिनत करूंगा और तेरा वंश अपने शत्रुओं के नगरों की नगरों का अधिकारी होगा और पृथ्वी की सारी जातियां अपने को तेरे वंश के कारण धन्य मानेगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी है।
हाँ, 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 सही। ओके, मेरा क्वेश्चन ये है कि जहां जहां आपको लाल में स्पॉट दिख रहा है, मैं, मैं, मेरी, दरअसल इससे बात कौन कर रहा था? इससे बात कर रहा था यहोवा का दूत। बात कर रहा है यहोवा का दूत, वादा कर रहा है यहोवा का दूत। और यहोवा का दूत कहता है इब्रानियों छह का तेरह में कि मुझसे बड़ा जब कोई नहीं मिला तो मैंने अपनी खुद की कसम खाई, शपथ खाई कि मैं तुझे आशीष दूंगा। अब आपको पता चल रहा है यहां पर हो क्या रहा है। वाह ना दोस्तों, आशा करता हूं कि ये आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं हजीरा और यहोवा के दूत की, क्योंकि यहोवा का दूत हजीरा को भी दिखाई दिया। ओके, अब पढ़ते हैं उत्पत्ति की किताब का छह का सात में लिखा है कि तब यहोवा के दूत ने उसको जंगल में शूर के मार्ग पर जल के एक सोते के पास पाकर कहा। आइए सुनते हैं उसने क्या कहा। लिखा है तब यहोवा के दूत ने उसको जंगल में शूर के मार्ग पर जल के एक सोते के पास में पाकर कहा कि हे सारे की लौंडी हजीरा, तू कहां से आती और कहां को जाती है? उसने कहा मैं अपनी स्वामिनी सारे के सामने से भाग आई हूं। और ये कौन सा वाक्य था जहां पे वो अपना रास्ता भूल गई? ये है कि कोई और? अच्छा, वो जब उसको लड़का हो जाता है वो रास्ता भटक जाती है। एनीवे, उसके पास जब कभी बात करेंगे तो करेंगे। ओके, मैं चाहता हूं वचन नौ को पढ़ो। यहोवा के दूत,
यहोवा के दूत ने उससे कहा, अपनी स्वामिनी के पास लौट जा और उसके वश में रह।
आ, तो बात कौन कर रहा है?
यहोवा का दूत। यहोवा का दूत।
या वचन दस, यहोवा के दूत ने उससे कहा,
मैं तेरे वंश को बहुत बढ़ाऊंगा।
एक सेकेंड, यहोवा का दूत है ना ये, तो वंश को ये कैसे बढ़ा सकता है? जबकि वंश को बढ़ाने वाला काम परमेश्वर का है, ये कैसे बढ़ा सकता है? तो ये जो दूत है ना, ये वो दूत नहीं है, ये मलाक है, मलाक यानी कि मैसेंजर ऑफ द लॉर्ड, यानी कि परमेश्वर यीशु मसीह। आगे पढ़ते हैं, यहां तक कि बहुतायत के कारण।
यहाँ तक कि उसकी गणना न हो सकेगी।
यह बात किसकी हो रही है? अब्राहम के बेटे सारा की बात नहीं है, माफ करना, इसहाक की बात नहीं हो रही है, ये पहला बेटा इश्माइल, उसकी बात हो रही है। या वचन ग्यारह,
और यहोवा के दूत ने उससे कहा, देख तू गर्भवती है और पुत्र जनेगी, सो उसका नाम इश्माएल रख।
एक सेकंड, इसको कैसे पता चला कि पेट में लड़का है? इसको कैसे पता चला कि इसका नाम इश्माइल रखना है? और आगे और भी कुछ है, इसको कैसे पता चलता है भविष्य की बातें, जबकि स्वर्गदूतों को भविष्य नहीं पता होता है, क्योंकि वो क्रिएचर क्रिएट किए गए। भविष्य और कौन कहाँ है ये सिर्फ परमेश्वर को पता है। सही, आगे पढ़िए। सो उसका नाम,
सो सो उसका नाम इश्माएल रखना, क्योंकि यहोवा ने तेरा दुख का हाल सुन लिया है।
<laughs> मैं फिर कंफ्यूज और आप भी कंफ्यूज। ऊपर कहता है यहोवा का दूत है, नीचे कहता है यहोवा है, और यहोवा का दूत भविष्य कैसे जान सकता है? आगे पढ़िए वचन बारह, वह मनुष्य,
और वह मनुष्य बनेले गधे के समान होगा।
हाँ एक सेकंड, बनेले गधे के समान होगा। इसको कहते हैं ढीठ, इसको कहते हैं हट्टी, और गधा लात कहां से मारता है? <laughs> पीछे से।
पीछे से।
गधा लात मारता है पीछे से, गधा लात मारता है पीछे से। अब पीछे से आप मेरा मतलब समझ गए, या ये लोग पढ़ते हैं पीछे से, आगे आप समझदार हैं। उसका हाथ
उसका हाथ सबके विरुद्ध उठेगा।
सही, उसका हाथ सबके विरुद्ध उठेगा। आप जानते हैं आजकल क्या हो रहा है, और खास करके इजराइल और फिलिस्तीन, जग जाहिर है कि इनकी लड़ाई अभी तक चल रही है। आगे
और सबके हाथ उसके विरुद्ध उठेंगे।
सबके हाथ उसके विरुद्ध उठेंगे। और आज आजकल ये नजर आपको दिखाई दे रहा है हर कंट्रीज में।
और वह
आगे
और वह अपने सब भाई बंधुओं के मध्य में बसा रहेगा।
चाहे कुछ भी हो जाए, या तो ये विरोध में या तो उनके विरोध में कोई और, लेकिन ये बसे रहेंगे। और जो कि आजकल दिख रहा है आपको, वचन तेरह,
तब उसने यहोवा का नाम, जिसने उसे बातें की थी, एताएल रॉय रखकर
अत अत एल रोई, अत एल रोई कर कहा,
एलरॉय रखकर कहा कि क्या मैं यहाँ भी उसको जाते हुए देखने पाई जो मेरा देखने हारा है?
देखने हारा। इसको कहते हैं कि हजीरा ने कंफर्म किया कि उसने यहोवा का नाम, जबकि उसे बात कौन कर रहा है? स्वर्गदूत। इसके हिसाब से, जबकि हमको पता कि वो यीशु है, लेकिन इसने नाम क्या रखा? यहोवा। यहोवा का नाम जिसने उसमें उससे बातें की थी। कुछ चौदह नाम है, तेरह या चौदह नाम है अगर मैं गलत नहीं हूं। अत एल रोई, उसका यह नाम रखा। किसका? यहोवा का। तो मेरा क्वेश्चन यह है कि यह दूत कौन था फिर, जिसको पेट में क्या है वो पता है, उसका भविष्य क्या है वो पता है, लड़का आगे क्या क्या करेगा वो पता है। इसको कहते हैं कि इस स्वर्गदूत ने, माफ करना, परमेश्वर के दूत ने आगे का हजारों जनरेशन देख लिया इस लड़के के बारे में। यह कैसे पॉसिबल है? अब आप समझ रहे हैं, BIBLE को अगर ऐसा नहीं पढ़ा, गई भैंस पानी में। ओके, ओके, या वचन सोलह पढ़िए, इक्कीस का सोलह। और वह आप उसे तीर पर भर के टापू पर जाकर, हाँ
तीर भर के टप्पे पर, हाँ, टप्पे पर दूर जाकर उसके सामने यह सोचकर बैठ गई कि मुझको लड़के की मृत्यु
ओके, ये कौन सा घटना है जब स्माइल हो गया, इनके बीच में बनती नहीं थी, और जो सारा और उसके बीच में जब नहीं बनती थी तो ये अपने बच्चे को लेकर भाग गई। ये वो घटना है जी, यहां पर रास्ता भटक जाती है, राइट बेटा?
कि,
ओके पढ़िए।
कि मुझको लड़के की मृत्यु देखनी न पड़े।
हाँ
तब वह उसके सामने बैठी हुई चिल्ला चिल्ला के रोने लगी।
ओके, तो लिखा है कि वो चिल्ला चिल्ला के रोने लगी। अब बात करते वचन सत्रह में, और परमेश्वर ने,
उस लड़के की सुनी और उसके दूत ने स्वर्ग से हजीरा को पुकार के कहा,
हाँ एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सुना किसने? परमेश्वर ने। आवाज कौन लगा रहा है? उसके दूत ने। स्वर्ग से हजीरा को पुकार के कहा, हे हजीरा तुझे क्या हुआ है, मत डर। आगे पढ़ो,
क्योंकि जहां तेरा लड़का है वहां से उसकी आवाज परमेश्वर को सुन पड़ी है।
<laughs> आगे सुनिए, मजा आएगा। उठ,
उठ, अपने लड़के को उठा और अपने हाथ से संभाल, क्योंकि मैं उसके द्वारा एक बड़ी जाति बनाऊंगा।
एक सेकेंड, आवाज कौन लगा रहा है? माइक में बोलना है आपको, आवाज कौन लगा रहा है?
दूत।
दूत। और दूत किससे बात कर रहा है? हजीरा से। अब नीचे क्या कहते हैं वचन अठारह में कि उसको आगे कौन बढ़ाएगा, जाति बनाऊंगा। ये कौन कह रहा है? दूत। दोस्तों कितने लोग समझ रहे हैं मैं क्या बात कर रहा हूं? आप यहां पे बिल्कुल दूध की तरह, दूध और कहते हैं ना दूध का दूध पानी का पानी, वैसे साफ पढ़ सकते हैं कि यहां दो लोग हैं, एक है यहोवा और एक है उसका दूत यानी कि यीशु। और कॉन्टेक्स्ट में ये दूत सब जानता है और बातें ऐसी करता है जैसे यहोवा करता है, और खुद को अपने परमेश्वर यहोवा की जगह पे रखता है। कहता है कि मैं उसके द्वारा एक बड़ी जाति बनाऊंगा। मैं वचन ने, परमेश्वर ने उसकी आंखें खोल दी।
और उसको एक
जी पढ़िए।
और उसको एक कुआं दिखाई पड़ा, सो उसने जाकर थैली का थैली को जल से भर कर लड़के को पिलाया।
ओके, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि यहां पर हो क्या रहा है? यहां पे कितने लोग हैं? यहां पे दो लोग हैं, एक है परमेश्वर और एक है उसका दूत। परमेश्वर जैसे बात करता है वैसा दूत बात कर रहा है। जो परमेश्वर कर सकता है वो दूत कर रहा है, जो परमेश्वर भविष्य देख सकता है वो दूत देख रहा है। कौन कहता है कि ओल्ड टेस्टमेंट में ट्रायून God नहीं है? आपको त्रिएक परमेश्वर का शब्द ढूंढना है ना, मैं आपको यहां से कहता हूं नहीं मिलेगा, तुम्हारी जिंदगी खत्म हो जाएगा, नहीं मिलेगा। लेकिन आपको शब्द तो नहीं मिलेगा, लेकिन आपको तीन परमेश्वर जरूर मिल जाएंगे, जो कि मैं रख रहा हूं आपके बीच में। वाह, ये वही अब्राम है जहाँ यीशु को मलकीसिदक की रीति पर महायाजक कहा गया। आइए देखते हैं कौन थे ये मलकीसिदक। पढ़िए उत्पत्ति चौदह का अठारह से उन्नीस में।
शालेम का राजा मेल्कीसेदेक
शालेम का मतलब होता है जेरूशलेम जी का राजा।
का राजा मेल्कीसेदेक भी अब्राहम से मिलने गया। मेल्कीसेदेक सबसे महान परमेश्वर का याजक था। मेल्कीसेदेक रोटी और दाखरस लाया। मेल्कीसेदेक ने अब्राहम को आशीर्वाद दिया और कहा, अब्राहम, सबसे महान परमेश्वर तुम्हें आशीष दे। परमेश्वर ने पृथ्वी और आकाश बनाया।
ओके, मेरा क्वेश्चन यह है कि रोटी और दाखरस को हम क्या कहते हैं आज की तारीख में? लॉर्ड सपर, प्रभु भोज। <laughs> वाह, इसका खतना कौन से चैप्टर में हुआ है? चैप्टर 17। ये चैप्टर कौन सा है? चैप्टर 14। बिना खतना के प्रभु भोज कैसे खा रहा है? You understand? और जब मैं कहता हूँ कि बिना बपतिस्मा के आप प्रभु भोज ले सकते तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको बपतिस्मा कभी नहीं लेना है। आपको बपतिस्मा लेने के लिए वक्त नहीं मिल रहा है या फिर सुविधा नहीं हो रही है। आपका उद्धार तो हो गया एक महीना, तीन महीना, छह महीना, ठीक है ना, आपका बपतिस्मा नहीं हो रहा है, लेकिन उसके पहले आपके बीच में आ गया प्रभु भोज वाला संडे। तो मैं कौन होता हूँ आपको रोकने वाला कि तुम खबरदार, क्योंकि तुम्हारा बपतिस्मा नहीं हुआ है। जब छह महीना, तीन महीना, एक साल होगा तब तक तुम प्रभु भोज को आते रहो। ऊपर से परमेश्वर मुझे डंडे मारेगा, बोलेगा Daniel तो होता कौन है मेरे बीच में लोगों को रोकने से, उनको मेरे पास आने से। आपको पता है यीशु ने क्या कहा था चेलों को? उसने डांट लगाई कि बच्चों को मेरे पास आने दो। तो मैं Church का पास्टर, काम करने वाला पास्टर, नॉट नाम वाला पास्टर, काम वाला पास्टर, <laughs> मसीह के लोगों को रोक कैसे सकता हूं प्रभु भोज से? और आप यहां पे देख सकते हैं, ओके, यहां का इस घटना का सबसे ज्यादा हाईलाइट टॉपिक कौन सा है? दशमांश दिया, दशमांश दिया। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि यहां पे दो चीज हुई है। एक ये हुआ है कि प्रभु भोज हुआ यहां पे, लॉर्ड सपर, दाखरस और रोटी, यहां पे दशमांश भी हुआ है। तो इन मूर्खों ने एक वक्त एक चीज को उठा लिया कि दशमांश दिया, दशमांश दिया। मेरा क्वेश्चन ये है कि आप लोगों ने प्रभु भोज को क्यों नहीं उठाया और वहां से प्रभु भोज की प्रथा क्यों नहीं शुरू हो गई? वाह, <laughs> प्रभु भोज की प्रथा क्यों नहीं शुरू हो गई? अगर दशमांश ले रहे हो यहाँ पे और उसके बाद में भी आप द-, कहते हो कि दशमांश दिया, दशमांश दिया, तो फिर प्रभु भोज की प्रथा भी शुरू करो। No chance. वैसे ही आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि जिस चीज को परमेश्वर कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा है, दशमांश नहीं है, ना तब ना अब।
तब इसलिए दिया गया था क्योंकि वो लेवियों के लिए था, सबके लिए नहीं था। दशमांश सिर्फ और सिर्फ लेवियों के लिए होता था जो मंदिर में सेवा करते थे। एनीवे, अब इसको देख लो, मलकसेदेक और अब्राम, नॉट अब इब्राहिम, अब्राम, क्योंकि अभी तक ये बाप नहीं बना था। अब्राहम, इब्राहिम कईयों का पिता। मल्क, मल्क सदिक, मल्क सदिक, मल्क का मतलब होता है किंग और सदिक का मतलब होता है राइचियसनेस। तो लिखा है king and righteousness, type of Christ. तो अब्राहम ने यहां पे किसको देखा? यीशु को। यीशु कौन है? अकॉर्डिंग टू डेविड कहता है यहोवा ने शपथ खाई, पढ़ो
यहोवा ने शपथ खाई और न पछताएगा कि तू मेल्कीसेदेक की रीति पर सर्वदा का याजक है।
जी। ओके, तो क्या यहोवा ने शपथ खाई?
यस।
अरे प्रभु माइक में बोला करो जल्दी। लिखा है कि यहोवा ने शपथ खाई और ना पछताएगा, क्योंकि उत्पत्ति का छठवां अध्याय में आदम जात को बनाकर पछताया। वहां साफ लिखा है कि मैं मनुष्य को बनाकर पछता रहा हूं, लेकिन यह दूसरा आदम है जिसको कहता है कि मैं कसम खाता हूं कि यह हमेशा के लिए मलकीसेदेक की रीति पर सर्वदा का याजक है। याद रखो, हारून की रीति पर नहीं, मलकीसेदेक का। हारून क्यों? क्योंकि हारून आता लेवी के गोत्र में। ये कहाँ का है? ये यरूशलेम का है। यीशु कहाँ का? यहूदा का है। वाह, तो यहूदा का गोत्र जो कि लिस्ट में नहीं है, लेकिन वो बना क्यों? क्योंकि मलकीसेदेक राजा भी है, याजक भी, महायाजक भी बन सकता है, और ये परमेश्वर का याजक है, याद रखना। ओके, आशा करता हूं कि आप ये समझ गए। तो अभी तक आपको कम से कम छह दिन से, आज का दिन छह पकड़ के आपको बार बार बताते आ रहा हूं कि triune God, triune God, triune God, triune God आपको अभी तक BIBLE में दिख रहा है। आगे और भी मसाला है। अब बात करते हैं इस व्यक्ति की <clears throat> जिसका नाम है जेकब, याकूब। <clears throat> उत्पत्ति की किताब उसका बत्तीस का चौबीस, आइए सुनते हैं। और याकूब आप अकेला रह गया, तब कोई पुरुष, लिखा है कि आकर, कोई पुरुष आकर फ फटने तक, इसका मतलब है दूसरे दिन सुबह होने तक, लिखा है कि उससे मल्ल युद्ध करता रहा।
तब
आइए पढ़ते हैं जी, पढ़िए।
स्वर्ग का परमेश्वर यहोवा, जिसने मुझे मेरे पिता के घर से और मेरी जन्मभूमि से लेकर आया, ले आकर मुझसे शपथ खाकर कहा कि मैं यह देश तेरे वंश को दूंगा, वही अपना दूत तेरे आगे आगे भेजेगा कि तू मेरे पुत्र के लिए वहां से एक
एक सेकंड, एक सेकंड, आप कहां से पढ़ रहे हैं?
25।
बत्तीस का वहां पे क्या पढ़ रही हैं आप? आपको यह पढ़ना है। लिखा है कि जब उसने देखा,
जब उसने देखा कि मैं याकूब पर प्रबल नहीं होता,
एक सेकंड, मैं याकूब पर प्रबल नहीं होता,
तब उसकी जांघ की नस को छुआ।
आगे आगे,
सो याकूब की जांघ की नस उससे मल्लयुद्ध करते ही करते चढ़ गई। आगे भी करना। तब उसने कहा, मुझे जाने दे, क्योंकि भोर हुआ चाहता है।
ओके, बस अभी इस चित्र के हिसाब से यहाँ पर क्या हो रहा है, लिखा है मल्लयुद्ध। अब मेरा क्वेश्चन ये है, ये पुरुष कौन है? नंबर वन, ये मल्लयुद्ध क्यों कर रहा है? इस वचन के मुताबिक आपने अभी तक यही पढ़ा है कि मुझे जाने दे, बोर होना चाहता है। ओके, ना आपको सबसे पहले याकूब का अगर थोड़ा बहुत याद है, जल्दी से बता देता हूं वक्त के हिसाब से। याकूब वो था जैसे ही पैदा हो रहा था तो इसने किसी को धोखा दिया। <laughs> रबेका के पेट में ये दोनों थे, याकूब और एसाव। और जबकि एसाव को पहले आना था, ये बंदा आ जाता है, अ, माफ करना, ये पहले आता है। और उनके BIBLE ये भी कहती है कि दोनों आपस में लड़ रहे हैं। और रबेका कहती है अगर ऐसी ही हालत रही तो मैं जिंदा कैसे रहूँगी। ये हो गया पेट वाला चक्कर। उसके बाद आपको पता है जैसे ही ये एसाव के साथ कुछ छलाकी करता है, वहाँ से भागता है, फिर लबान के यहाँ से भागता है। इसको कह सकते हैं कि भागता है, भागता है, भागता है, तब जाकर इसको परमेश्वर का पुरुष ने इसको एक चीज सिखाई, और वो ये है, लड़ना सीख, लड़ना सीख। जितने मसीह लोग हैं आज मुझे अभी देख रहे हैं, 327, 730, वही 1000 के ऊपर, लड़ना सीखो। आ, जल्दी से निकालो न्यायों की किताब, उसका तीसरा अध्याय वचन एक, the book of जजेस चैप्टर 3 वर्स 1, जल्दी से निकालो। लड़ना सीखो, मत भागो बल्कि लड़ना सीखो। जी
इजरायलियों में से जितने कनान में की लड़ाइयों में भागी न हुए थे, उन्हें परखने के लिए यहोवा ने इन जातियों को देश में इसलिए रहने दिया कि पीढ़ी पीढ़ी के इजरायलियों में से जो लड़ाई को पहले न जानते थे वे सीखे और जान ले, अर्थात पाँचों सरदारों।
बस जो लड़ाई को नहीं जानते थे, परमेश्वर ने जानबूझकर उन दुश्मनों को उनके बीच में रखा ताकि ये लड़ना सीखे। याकूब से लड़ाई क्यों हो रही है इस व्यक्ति की? क्योंकि ये भाग रहा था। परमेश्वर ने कहा मत भागो। और इसके साथ में क्या किया, लिखा है कि इसकी जांघ की नस को छुआ और इसकी जांघ लड़ते लड़ते मल्लयुद्ध करते करते चढ़ गई। इसका मतलब है इसका एक पैर जो है ना वो लंगड़ा गया। तब परमेश्वर ने कहा आप छोड़ दे। उसने कहा मुझे जाने दे क्योंकि बोर हुआ चाहता, क्योंकि अब तू लड़ना सीख गया है और तू ऐसा लड़ना सीख गया <laughs> कि तू मुझसे भी जीत गया। यही तो परमेश्वर चाहता है कि हम मुसीबतों से लड़ना सीखे। तो ये बताती है, आगे पढ़ते हैं, याकूब ने कहा,
याकूब ने जब तक तू मुझे आशीर्वाद न दे तब तक मैं तुझे न छोड़ूँगा।
मेरा क्वेश्चन ये है, <laughs> माइक नजदीक रख के भी बात कर सकते हैं आप लोग। मेरा क्वेश्चन ये है, आशीष देता कौन है?
परमेश्वर।
जोर से बोलना है।
परमेश्वर।
ये प्रोग्राम खत्म होने आ गया है, मुझे लगता है अगले हफ्ते तक तो सब ठीक हो जाएगा, ठीक है ना? आशीष देता कौन है? परमेश्वर। लेकिन यहां पे कौन है? एक पुरुष। ये देख लो, एक पुरुष। तो याकूब किसको कह रहा है कि जब तक तू मुझे आशीष ना देगा, तो ये किसको कह रहा है कि आशीष दे? पुरुष। आगे बढ़ते हैं, तब मैं तुझे जाने दूंगा। वचन 27।
और उसने याकूब से पूछा, तेरा नाम क्या है?
एक सेकंड, किसने पूछा? पुरुष ने। तेरा नाम क्या है? उसने कहा याकूब। आइए सुनते हैं। उसने कहा,
उसने कहा, तेरा नाम अब याकूब नहीं परंतु इज़राइल होगा।
एक सेकंड, किस किस का परमेश्वर है जरा रिपीट करो। अब्राहम का परमेश्वर, इसहाक का परमेश्वर, याकूब का परमेश्वर, ठीक है ना?
इसहाक का परमेश्वर, याकूब का परमेश्वर,
अब यहां पे क्या कह रहा है कि अब तेरा नाम याकूब नहीं है, तेरा नाम इज़राइल होगा। ऐसा कहने का हक परमेश्वर को है या किसी स्वर्गदूत को है? सिर्फ परमेश्वर को।
परमेश्वर को
यह पुरुष कैसे कह सकता है? दिमाग में बात रखना। ओके, क्या तू परमेश्वर से, क्योंकि तू परमेश्वर से मनुष्यों से भी युद्ध करने में करके प्रबल हो गया।
करके प्रबल हुआ है।
परमेश्वर से भी लड़ बैठा है, मनुष्यों से भी लड़ बैठा है। तो मनुष्यों प्लूरल फॉर्म है, not singular, मनुष्यों तो सबसे लड़ बैठा है, सबसे भाग रहा था, अब तू जीत गया। ओके, याकूब ने कहा, पढ़ो, याकूब ने कहा, 29,
या, याकूब ने कहा, मैं विनती करता हूँ, मुझे अपना नाम बता।
एक सेकंड रुक जाओ। तो पहले पूछा इसने कि तेरा नाम क्या है? किसने? पुरुष ने याकूब को पूछा। अब याकूब कहता है मैं भी जानना चाहता हूं आपका नाम क्या है। <laughs> आइए सुनते हैं इसने जवाब क्या दिया। जबकि यहां पे जवाब क्या दिया वो मैं बताऊंगा, लेकिन जब नाम पूछा तो न्यायियों की किताब उसका 13 का 18 और यशायाह की किताब उसका 9 का 6 मैं आगे रखूंगा, आपको अभी नहीं पढ़ना है। ये इस, इस जगह पे जो नाम का जिक्र हुआ है अकॉर्डिंग टू केजीवी, उस कहता है कि मेरा नाम सीक्रेट है, और दूसरा क्या ट्रांसलेशन कहता है मेरा नाम वंडरफुल है, मैं रखूंगा। आइए आगे बढ़ते हैं। उसने कहा,
उसने कहा, तू मेरा नाम क्यों पूछता है?
नहीं नहीं पूछता नहीं, पूछता।
पूछता है।
आ, वापस पढ़ो।
तू मेरा नाम क्यों पूछता है?
आ, अब आया पूछता है। <laughs> तू मेरा नाम क्यों पूछता है? तब उसने उसको वहीं आशीर्वाद दिया। इसका मतलब है कि बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि न्यू टेस्टमेंट में, माफ करना, ओल्ड टेस्टमेंट में यीशु को, परमेश्वर के पुत्र को, परमेश्वर के दूत को और वो वाचा के प्रभु को और वो पुरुष को अधिकार नहीं था रिवील करने का, क्योंकि वो सीक्रेट है। और ये कब किसको बताया? यशायाह को बताया कि इसका नाम क्या होगा।
और वो मरियम को बताया कि इसका नाम क्या होगा, तब कहता है कि तू मुझसे नाम क्यों पूछता है? You should not ask my name, मुझे अपना नाम मत, मुझसे मेरा नाम नहीं पूछना, मैं नहीं बताऊंगा। तो लिखा है कि उसने चैप्टर क्लोज किया और उसको आशीर्वाद दिया। तब याकूब ने यह कहकर,
तब याकूब ने यह कहकर उस स्थान का नाम पनिएल रखा कि परमेश्वर को आमने सामने देखने पर भी
हाँ एक सेकंड, एक सेकंड, किसको हमने सामने देखा?
परमेश्वर।
ओके, तो ऊपर क्या पड़ा था, किसको देख रहा था वो? पुरुष।
पुरुष
झगड़ा कौन कर रहा है, युद्ध कौन कर रहा है? पुरुष।
पुरुष।
लेकिन यहां पे क्या कह रहा है? परमेश्वर को आमने सामने देखने पर भी मेरा प्राण बच गया है। हाँ
पनुएल के पास से चलते चलते सूर्य उदय हो गया और वह जांघ से लंगड़ाता था।
ओके, बस इसका मतलब है कि ये अब भागेगा नहीं, बल्कि अब ये लड़ेगा, अब ये फाइट करेगा। और ये सारी बातें उन दिनों में चलती थी। या एनीवे ना, यहां तक आप बात को समझ गए। जब याकूब, यही याकूब जिसको कहते हैं इज़राइल, जब बूढ़ा हो गया और जब इसका बेटा यूसुफ आया, और यूसुफ के दो पुत्र थे, एक का नाम था मनश्शे और एक का नाम था एप्रैम। इन दोनों को जब आशीर्वाद लाया तो यही स्वर्गदूत, यही वो पुरुष, मैं फिर से पीछे जा रहा हूं, यही वो पुरुष को ये फिर याद करता है। और कैसे याद करता है, आइए सुनते हैं और आपके बीच में रख रहा हूं। जी पढ़िए 48 का 15, जेनेसिस 48 का 15। जी
फिर उसने यूसुफ को आशीर्वाद देकर कहा, परमेश्वर जिसके सम्मुख मेरे बाप दादे इब्राहिम और इसहाक ब्रैकेट में अपने को जानकर चलते थे, वही परमेश्वर
एक सेकंड, वही परमेश्वर, वही परमेश्वर मेरे जन्म से लेकर आज के दिन तक।
के दिन तक मेरा चरवाहा बना रहा।
एक सेकंड, तो उसका चरवा कौन था? परमेश्वर। अ, अब्राहम का चरवा कौन था? परमेश्वर।
परमेश्वर।
इसहाक का चरवा कौन था? परमेश्वर। आगे पढ़ो, एक सेकंड, इस शब्द पर डा-, जोर डालो, लिखा है और वही दूत
और वही दूत और वही मुझे सारी बुराई से छुड़ाता आया है, वही अब इन लड़कों को आशीष दे।
<laughs> आशीष दे। और इसको आशीष किसने दिया था? ये शब्द यहां पे पढ़ लो, लिखा है कि उसने उसको आशीष दी, उसने उसको आशीष दी। कहां गया? उसने उसको आशीष दी। ये देखो, तब उसने उसको आशीष दी, आशीर्वाद दिया। तो याकूब को पता था कि ये कौन है। मैं भी तो आप, ओ सॉरी, मैं भी तो आपको वही कह रहा हूं। अब मैं फिर पूछूंगा, यहां हो क्या रहा है? यहां एक यहोवा दिखता है, यहां एक उसका दूत दिखता है, और वो जो दूत है वो बिल्कुल यहोवा की तरह कार्य करता है। ओके, आपको ये चित्र दिखा देता हूं और उसके बाद ये दो कैरेक्टर बता देता हूं। तो लिखा है कि एलियाजर इस तरफ, वो देख लीजिएगा उस तरफ, माफ करना, और इस तरफ है रेबेका। वही अपना दूत तेरे आगे आगे भेजेगा। तो याकूब ने क्या कहा? वही दूत। और यहां पे क्या कह रहा है? वही दूत। आइए पढ़ते हैं 24 का 7।
स्वर्ग का परमेश्वर यहोवा, जिसने मुझे मेरे पिता के घर से और मेरी जन्मभूमि से ले आकर मुझसे शपथ खाकर कहा कि मैं यह देश तेरे वंश को दूंगा, वही अपना दूत तेरे आगे आगे भेजेगा।
ओके, ये कौन बोल रहा है?
परमेश्वर यहोवा।
अब्राहम। <laughs> ये कौन बोल रहा है? अब्राहम। अब्राहम को परमेश्वर ने कहां से निकाला? मुझे मेरे पिता के घर से, मेरी जन्मभूमि से, इसका मतलब इराक से लाकर मुझे शपथ खाकर, याद आ गया, जब अपने से कोई बड़ा को ना पाया तो खुद की शपथ खाकर कहा यह देश मैं तुझे दूंगा। अब वह वही अपना दूत तेरे आगे आगे भेजेगा, वही दूत तेरे आगे आगे भेजेगा कि तू मेरे पुत्र के लिए वहां से एक स्त्री ले आए। इसका मतलब है कि मेरे बेटे इसहाक के लिए तू जो है रेबेका को ले आए। आगे पढ़िए वचन 40।
तब उसने मुझसे कहा, यहोवा जिसके सामने मैं चलता आया हूँ वह तेरे संग अपने दूत को भेजकर तेरी यात्रा को सफल करेगा।
ओके, ये बात कौन कर रहा है? ये बात कर रहा है एलियाजर। और किसको कह रहा है? रबेका को कह रहा है, उसके घर के लोगों को कह रहा है कि ये वही दूत है जिसका मेरे सेवक, मा, माफ करना, मालिक अब्राहम ने कहा था। आगे पढ़िए, जिसके सामने मैं चलता आया हूं। आगे पढ़िए,
सो मैं तेरे कुल,
वह तेरे संग अपने दूत को,
वह तेरे संग अपने दूत को भेजकर तेरी यात्रा को सफल करेगा।
हाँ,
सो तू मेरे कुल और मेरे पिता के घराने में से मेरे पुत्र के लिए एक स्त्री ले आ सकेगा।
ओके, 48,
फिर मैंने सिर झुकाकर,
एक सेकंड, किसने? एलियाजर ने। लिखा है कि फिर मैंने सिर झुकाकर यहोवा को दंडवत किया, अपने स्वामी इब्राहिम के परमेश्वर यहोवा को धन्य कहा, क्योंकि उसने मुझे ठीक मार्ग में पहुंचाया कि मैं अपने स्वामी के पुत्र के लिए उसकी भतीजी को ले आऊं, यानी कि रबेका को ले आऊं। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि ऊपर से हम क्या पढ़ रहे हैं कि रास्ता कौन दिखाएगा? दूत। सफल कौन करेगा? दूत। तो दंडवत किसको करना चाहिए? दूत।
दूत
लेकिन यहां दंडवत किसको कर रहा है? परमेश्वर यहोवा को।
परमेश्वर यहोवा।
और क्या कहकर दंडवत कर रहा है? उसने मुझे ठीक मार्ग में पहुंचाया। सही। <laughs> अब बात करते हैं लाबान की। तो लाबान क्या कहता है ये सुनते हैं। 50,
तब लबान और बतूएल ने उत्तर दिया, यह बात यहोवा की ओर से हुई है।
एक सेकंड, किसकी ओर से हुई है? तो रास्ता किसने दिखाया?
यहोवा की ओर से।
यहोवा ने। सफल किसने किया? यहोवा ने। जबकि ये अब्राहम ने क्या कहा था? वो दूत आगे चलेगा। तो मैं सबको पूछना चाहता हूं जो एंटी ट्रायून वाले लोग हैं, मतलब ट्रायून God को नहीं मानते, आपको यहां पे क्या दिख रहा है फिर? ये कैसे पॉसिबल है? ओके ना दोस्तों, एक इंटरेस्टिंग पार्ट आपके बीच में रख रहा हूं। पहला चित्र देख लो, ये लोग कौन है? लिखा है निर्गमन की किताब उसका 14 का 19 में कि जो बादल का खंबा और जो दूत आगे आगे चलता था, एक वक्त पे आया कि वो पीछे हो गया। पढ़िए, तब
तब परमेश्वर का दूत जो इजरायली सेना के आगे आगे चलता चला करता था,
एक सेकेंड, तो दूत कहां चला करता था पहले? आगे, हाँ, और उनके पीछे हो गया।
आगे आगे जा जाकर उनके पीछे हो गया और बादल का खंभा उनके आगे से हटकर उनके पीछे जा ठहरा।
और तो इसका मतलब है कि यीशु <laughs> मलाकी की किताब में कहता है कि वो तो वो दूत जो तुमको लिए फिरता था, तो ये वही दूत है जो इजरायलियों को लिए फिरता था। ये कौन सा दूत है? ये दूत वही है जो प्राचीन काल से चला आ रहा है ना दोस्तों, क्योंकि वक्त का ध्यान रखना है, Gideon and angel of the Lord से आपको मिलवाता हूं। लिखा है कि गिडियन ने परमेश्वर के दूत को देखा। ना मैं चाहता हूं कि हम इसका पूरा भाग तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन ऊपर ग्यारह वचन को जरूर पढ़ेंगे। पढ़िए
फिर यहोवा का दूत आकर उस बांज वृक्ष के तले बैठ गया
जी, आगे पढ़ो।
जो ओपरा
जी जी जी, ओपरा, ओपरा या अबीएजर योआश का था, उसका पुत्र गिदोन एक दाखरस के कुंड में गेहूं इसलिए इकट्ठा झाड़ रहा था कि उसे मिद्यानियों से बचाए।
अबीएजर दाखरस के कुंड में
अंगूर के बगीचे में गेहूं उगा रहा था और गेहूं बचा रहा था। तब जाकर यहोवा के दूत ने, यहोवा के दूत ने, यहोवा के दूत ने, आपको ऐसा कई बार पढ़ने को मिलेगा। और फिर लास्ट में क्या लिखा है, यहोवा ने उससे कहा तुझे शांति मिले, मत डर, तू ना मरेगा।
मत डर।
क्योंकि गिदोन कहता है कि मैंने यहोवा को देख लिया, मैंने परमेश्वर को देख लिया, यहोवा के दूत को देख लिया। हे प्रभु यहोवा, मैंने तो यहोवा के दूत को साक्षात देखा है, साक्षात देखा है, आंखों से देखा है। किसको? यीशु को। वाह। इसी किताब में जिसको कहते हैं the book of जजेस, एक और व्यक्ति है जिसको कहते हैं सैमसन का पिता, जिसका नाम है मनोहा, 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 मनोहा या जो भी है, की कहानी में सैमसन, आपको पता है सैमसन कितना ताकतवर था। पढ़िए वचन एक को। इस इजरायलियों ने फिर यहोवा के
और इजरायलियों ने फिर यहोवा की दृष्टि में बुरा किया, इसलिए यहोवा ने उनको पलिश्तियों के वश में चालीस वर्ष
फिलिस्तियों, फिलिस्तियों के वश में चालीस वर्ष के लिए रखा।
लिए रखा।
वचन दो, दानिया, दानियों के कुल का।
सरोवासी मनो नाम एक पुरुष था जिसकी पत्नी के बांझ होने के कारण कोई पुत्र न था।
ओके, तो इसका मतलब है कि the book of Genesis chapter thirteen में सैमसन की कहानी में <clears throat> उसके माँ बाप का जिक्र होता है। मनोहा उसकी पत्नी बांझ थी, उसको बच्चे नहीं होते थे, लेकिन वचन तीन कहता है कि यहोवा के दूत ने दर्शन देकर कहा, सुन, बांझ होने के कारण तेरे बच्चा नहीं है, परंतु अब तू गर्भवती होगी और तेरा बेटा होगा। ये कौन है? ऑफ कोर्स यहोवा का दूत यीशु मसीह। ऐसे करते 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 बहुत सारी बातों को बताते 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 वचन 25 24 से पढ़ते, स्त्री का बेटा उत्पन्न हुआ, उसका नाम शिमशोन रखा। वह बालक बढ़ता और यहोवा उसको आशीष देता रहा। लेकिन वचन 25 इंटरेस्टिंग है, पढ़ो।
और यहोवा का आत्मा सा यहोवा का आत्मा।
एक सेकंड, कौन सा आत्मा? यहोवा का आत्मा। तो अभी तक यहां पर क्या था? एक है यहोवा, दूसरा है यहोवा का दूत, लेकिन अब ये तीसरा व्यक्ति आ गया यहां पे, यहोवा का आत्मा। ये कौन है?
ये कौन है? ये है पवित्र आत्मा, ये है पवित्र आत्मा। लेकिन इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है पता है? पवित्र आत्मा कर क्या रहा है? पढ़िए,
और यहोवा का आत्मा सोरा और एश्ताओल के बीच महनदान में उसको उभारने लगा।
ये क्या होता है? उभारना मतलब क्या होता है? अब आप जानते हैं कि सैमसन या सिमसोन फिलिस्तियों को मारने के लिए परमेश्वर की ओर से नाजीर किया गया था या अभिषेक किया गया था, नियुक्त किया गया था। लेकिन परमेश्वर की आत्मा क्या कर रही थी पता है? लिखा है 24 में कि शिमशोन बालक बढ़ता गया और उसको यहोवा ने आशीष देता गया। तो इसका मतलब है कि जब जब वो बड़ा हो रहा था, पवित्र आत्मा उसको उभार रहा था कि तेरा मकसद क्या भूलना नहीं, तेरा मकसद क्या भूलना नहीं, तू क्यों पृथ्वी पे आया भूलना नहीं। वैसे ही पवित्र आत्मा का काम है आज भी। आप यीशु में आए क्यों? आप यीशु में बने क्यों? आपको करना क्या है? वो आपको प्रवोक, प्रवोक उभारता रहता है। कैसा लगा दोस्तों? मनोह दूत से नाम पूछता है, मनो, मनोहा दूत से नाम पूछता है। बताता हूं क्या पूछता है, आइए सुनते हैं, जो कि यहां से नहीं पढ़ना है, बट इतना पढ़ लीजिए। 18, यहोवा के दूत ने,
यहोवा के दूत ने उससे कहा, मेरा नाम तो अद्भुत है, इसलिए तू उसे क्यों पूछता है?
एक सेकेंड वापस पढ़ो, मेरा नाम
मेरा नाम तो अद्भुत है,
अद्भुत है। इंग्लिश में भी रेडी रखना, मेरा नाम अद्भुत है। कौन सा? यह वाला, यशायाह 9 का 6 इंग्लिश में पढ़ना है, अभी पहले हिंदी में पढ़ लो, तब तक आप इंग्लिश में रेडी रखिएगा जी।
क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन्न हुआ, हमें एक पुत्र दिया गया है, और प्रभुता उसके कांधे पर होगी,
एक सेकेंड, जहां कोमा है रुक जाना, ठीक है ना जी।
और उसका नाम अद्भुत
आ, सी, और फिर लिखा है युक्ति करने वाला, कोमा, पराक्रमी परमेश्वर, अनंत काल का पिता, शांति का राजकुमार रखा जाएगा।
पराक्रमी परमेश्वर, अनंतकाल का पिता।
ये कौन है? ये किसकी प्रोफेसी कर रहा है? यीशु के पैदा होने से 600 साल पहले ये प्रोफेसी कर रहा है यीशु की, यीशु की। आइए इंग्लिश में पढ़ते हैं, 9:6।
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful.
बस, तो ऊपर क्या लिखा है? अद्भुत। इंग्लिश ट्रांसलेशन इसी का भी होगा, वंडरफुल। तो इसने अपना नाम क्या बताया?
अद्भुत।
या अद्भुत। कैसा लगा? <laughs> और यह अद्भुत कौन है? यह यीशु है। और यीशु कौन है? अनंत काल का पिता, इटर्नल फादर, अनंत काल का पिता।